नमस्कार, ANB News देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पल्लवी राजपूत और हमारे खास कार्यक्रम ANB News एक्सप्रेस में आप सभी का स्वागत है। इस बुलेटिन में हम आपको दिखाते हैं देश और प्रदेश से जुड़ी तमाम अहम और छोटी बड़ी खबरें। तो आइए शुरुआत करते हैं ANB News एक्सप्रेस की। पश्चिम बंगाल में एक चुनावी जनसभा के दौरान केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने ममता बनर्जी पर जमकर साधा निशाना। शाह ने कहा, उम्मीद करता हूं कि दो मई के पहले दीदी के पैर की चोट हो जाएगी ठीक। जब वह राज्यपाल को अपना इस्तीफा देने जाएं तो वह अपने पैरों पर चलकर जाने में हो समर्थ। Amit Shah ने कहा कि BJP ममता दीदी से काफी अलग, हम बम, बंदूक और बारूद के मॉडल को विश्वास, विकास और व्यापार से चाहते हैं बदलना। बाबा बर्फानी यानी अमरनाथ के दर्शन के लिए यात्रा अट्ठाईस जून से होगी शुरू। इससे पहले शिवलिंग की पहली तस्वीर आई सामने। अमरनाथ गुफा में सर्दियों के दौरान बने शिवलिंग की पहली तस्वीर आई। इस साल शिवलिंग का आकार काफी बड़ा। बाबा अमरनाथ की पहली फोटो जो सामने आई उसमें शिवलिंग दिख रहा है पूर्ण आकार में। यही शिवलिंग रहता है श्रद्धालुओं के लिए आस्था का केंद्र। इसी के लिए दर्शन के लिए जाते हैं अमरनाथ यात्रा पर श्रद्धालु। राजधानी दिल्ली में कोरोना के चलते बेकाबू हुए हालात। खराब हालातों के बीच मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लिखा पत्र। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने पीएम मोदी से मांगी तत्काल मदद। दिल्ली में ऑक्सीजन की भारी कमी और केंद्र के अस्पतालों में सात हजार बेड कोरोना मरीजों के लिए रिजर्व किए जाने की पत्र में सीएम ने की मांग। सीएम केजरीवाल ने ऑक्सीजन की तुरंत सप्लाई देने की मांग की। इससे पहले मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा, दिल्ली में हालात लगातार हो रहे हैं बदतर। कोरोना वायरस के कहर से देश में हाहाकार। केंद्रीय मंत्री जनरल वी के सिंह ने ट्विटर के जरिए मांगी मदद। कोरोना संक्रमित एक शख्स को अस्पताल में बेड की दिलाने से संबंधित केंद्रीय मंत्री ने किया ट्वीट। उन्होंने ट्वीट में गाजियाबाद डीएम, सीएम योगी के सूचना सलाहकार शलभ मणि त्रिपाठी, नोएडा के विधायक पंकज सिंह को टैग किया। उन्होंने ट्वीट के जरिए अनुरोध किया ताकि जिला प्रशासन पीड़ित शख्स तक पहुंच सके और उसे वो मेडिकल मदद मिल सके जिसकी उसके भाई को थी जरूरत। बिहार में कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए सीएम नीतीश कुमार ने लिए कई बड़े फैसले। इसकी जानकारी सीएम ने रविवार को पीसी के जरिए दी। सीएम नीतीश ने कोरोना से बचाव के लिए तमाम उपायों पर की चर्चा। पिछले साल की तरह कोरोना संक्रमित मरीज मिलने वाले एरिया को इस बार भी बनाया जाएगा कंटेनमेंट जोन। सभी तरह की दवा का किया जाएगा इंतजाम। होम आइसोलेशन में रहने वालों की की जाएगी मॉनिटरिंग। पंद्रह मई तक के लिए तमाम शैक्षणिक संस्थान बंद।
कोरोना से दुनिया भर में लोगों का हाल बेहाल। इस बीच गुजरात के अहमदाबाद से आई एक अच्छी खबर। यहां कोरोना वायरस से लड़ने के लिए लॉन्च की गई एक दवा। दवा का नाम रखा गया आयुध एडवांस। दो क्लिनिकल ट्रायल से गुजर चुकी ये दवाई कोरोना के मरीजों पर खासी प्रभावी। अहमदाबाद के सरकारी अस्पतालों में किया गया इसका ट्रायल। दवाई के जरिए मरीज का इलाज करने पर चार दिन के अंदर ही कोरोना का हो रहा असर कम। हल्के लक्षण वाले मरीजों पर ज्यादा असरदार। कोरोना वायरस के भीषण संक्रमण के दौर में जीवन रक्षक के रूप में काम आने वाले रेमडेसिविर इंजेक्शन की कालाबाजारी और जमाखोरी पर सीएम योगी हुए सख्त। अपने सरकारी आवास से टीम इलेवन के साथ वी सी से कोरोना संक्रमण की समीक्षा कर रहे सीएम ने रेमडेसिविर की जमाखोरी करने वालों के साथ ही सख्त कार्रवाई का दिया निर्देश। एन एस ए के तहत होगी शीघ्र कड़ी कार्रवाई। यूपी बीएड इक्कीस की संयुक्त प्रवेश परीक्षा को कोरोना के खतरे को देखते हुए स्थगित करने का फैसला लिया गया। उन्नीस मई दो हज़ार इक्कीस को आयोजित होनी थी प्रवेश परीक्षा। लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा जारी की गई सूचना के मुताबिक राज्य में कोरोना की स्थिति की समीक्षा के बाद परीक्षा की नई तारीख का किया जाएगा ऐलान। इससे पहले राज्य सरकार ने दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं को स्थगित करने का लिया था फैसला। देश में कोरोना का कहर जारी। राजस्थान में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के दस हजार पांच सौ चौदह नए मामले आए सामने। राजस्थान में कोरोना संक्रमण का खतरा पुलिसकर्मियों पर भी मंडराने लगा। दौसा में आज कोरोना के एक सौ इक्यानवे नए मामले आए सामने, जिसमें पंद्रह पुलिस के जवान भी कोरोना संक्रमित पाए गए। ये सभी पुलिस जवान पुलिस लाइन में थे तैनात। बयालीस लोगों की चली गई है कोरोना संक्रमण के कारण जान। राजधानी दिल्ली में कोरोना बनाने लगा है अब हर दिन नए रिकॉर्ड। यहां बीते चौबीस घंटे में कोरोना के पच्चीस हजार चार सौ बासठ नए मामले सामने आए, यानी हर एक घंटे में एक हजार से ज्यादा संक्रमित मिले। एक दिन में सबसे ज्यादा संक्रमित मिलने का ये अब तक का सबसे बड़ा आंकड़ा। इसी तरह बीते चौबीस घंटे में एक सौ इकसठ लोगों ने जान गंवाई। कोरोना के इलाज में लगे सभी नर्सिंग होम, प्राइवेट अस्पताल अपनी कुल क्षमता के अस्सी फीसदी आई सी यू और नॉर्मल बेड कोरोना के लिए अब रखेंगे रिजर्व। दिल्ली हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस डी एन पटेल भी हुए कोरोना संक्रमित। जानकारी के मुताबिक पटेल अभी हैं होम आइसोलेशन में। कोर्ट से जुड़े सूत्रों ने इसकी पुष्टि की। कोरोना संक्रमित होने के चलते चीफ जस्टिस की बेंच उन्नीस और बीस अप्रैल को नहीं कर पाएगी मामलों की सुनवाई। इससे पहले चीफ जस्टिस के साथ बैठने वाले जज जसमीत सिंह को भी हो गया था कोरोना। सोमवार को हाईकोर्ट के तीन और जजों को भी पाया गया था कोरोना। हाईकोर्ट में तेईस अप्रैल तक के लिए फिजिकल कोर्ट पूरी तरह से बंद। चारा घोटाला मामले में झारखंड हाईकोर्ट से लालू प्रसाद यादव को जमानत मिलने के बाद उनके परिवार और समर्थकों में खुशी की लहर। विपक्षी दलों को भी लालू यादव के बिहार आने का इंतजार, लेकिन बिहार समेत देश भर में कोरोना संक्रमण की रफ्तार को देखते हुए लालू यादव के परिवार ने अभी आर जे डी सुप्रीमो का एम्स में ही रखने का लिया निर्णय। परिवार उनकी सुरक्षा को लेकर किसी भी तरह का समझौता करने के मूड में नहीं दिख रहा।
उत्तर प्रदेश में काफी तेजी से पैर पसारता दिख रहा कोरोना। सरकार की तरफ से रविवार को लॉकडाउन के ऐलान के साथ ही पुलिस को भी मुस्तैद रहने के निर्देश। गौतम बुद्ध नगर में पुलिस की तरफ से दिखाई गई काफी सख्ती। कोरोना नियमों को तोड़ रहे हर उस शख्स के खिलाफ कार्रवाई की गई। पुलिस कमिश्नर आलोक सिंह ने सभी इलाके के डी सी पी को कर्फ्यू के नियमों का सख्ती से पालन कराने के निर्देश दिए। आठ दिनों में तैंतीस लाख से ज्यादा का काटा गया चालान, तैंतीस लाख रुपए से ज्यादा का वसूला गया जुर्माना। हिमाचल प्रदेश में बीते दो दिन में हुई मूसलाधार बारिश से जान माल का काफी नुकसान। भारी बारिश से चंबा जिले में पांच लोगों की मौत। यहां अलग अलग तीन हादसों में पांच लोगों की गई जान। बारिश की वजह से सड़क धंसने से जहां एक कार खाई में गिरने से तीन युवकों की मौत हुई, वहीं दो युवक पैर फिसलने से ढाक से खाई में गिरे। दोनों युवकों के परिजनों को दस दस हजार की दी गई फौरी राहत। शनिवार को हिमाचल में बड़े दिनों बाद काफी बारिश हुई। मंडी, शिमला समेत तमाम इलाकों में दस घंटे तक बादल बरसे। बद्रीनाथ नेशनल हाईवे पर जोशीमठ के पाखी नामक स्थान में एक कार दुर्घटनाग्रस्त। हादसे में पांच लोगों की मौत। देर रात्रि चमोली भीमतला में एक विवाह समारोह में शामिल होकर वापस लौट रहे व्यक्तियों की कार अनियंत्रित होकर खाई में गिरी। कार सवार पांचों व्यक्तियों की मौके पर ही मौत। घटना के बाद स्थानीय लोगों में आक्रोश। ऑल वेदर सड़क योजना के अंतर्गत नए पुल का हो रहा निर्माण, लेकिन एजेंसी द्वारा निर्माणाधीन पुल के दोनों ओर कोई भी अवरोधक नहीं लगाया गया, जिस कारण हुआ हादसा। पीएम मोदी ने शनिवार शाम को की कोविड और देश में वैक्सीन की स्थिति के संदर्भ में आला अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक। बैठक को लेकर पूर्व केंद्रीय मंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पी चिदम्बरम ने कोरोना संकट को लेकर पीएम मोदी पर तंज कसा। पी चिदम्बरम ने ट्वीट कर स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के दावे पर भी सवाल उठाए। चिदम्बरम ने सवाल दागते हुए पूछा, जब ज्यादातर अस्पतालों के दरवाजों पर टीका खत्म का बोर्ड लटका, तब केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन का दावा अजीब। स्वास्थ्य मंत्री की माने तो केवल मरीजों की कमी। पूरा भारत कोरोना की दूसरी लहर की चपेट में, ऐसे में लगातार बढ़ रहा है अस्पतालों में मरीजों का दबाव। इसके चलते लगातार बढ़ती जा रही है अस्पतालों में ऑक्सीजन की मांग। दूसरी तरफ देश भर से आ रही है ऑक्सीजन की कमी होने की खबरें। दिल्ली में उप मुख्यमंत्री ने ट्वीट कर ऑक्सीजन की कमी के बारे में जानकारी देकर केंद्र सरकार से लगाई गुहार। केंद्र सरकार से सप्लाई बढ़ाने की गुहार लगाते हुए लिखा कि सामान्य से कहीं अधिक खपत के कारण दिल्ली के लिए आवंटित ऑक्सीजन की सप्लाई काफी कम पड़ी। उधर देश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर ने मचाया हुआ है हाहाकार। कोरोना संक्रमण के मरीजों की बेतहाशा बढ़ोतरी के चलते स्वास्थ्य व्यवस्था चरमराई। देश भर के अस्पतालों में बेड, वेंटिलेटर, कोरोना के इलाज में इस्तेमाल होने वाली दवा रेमडेसिविर और ऑक्सीजन की भारी किल्लत, जिसके चलते लगातार बढ़ती जा रही है मरने वालों की संख्या। सरकार ने एक सौ बासठ से ज्यादा ऑक्सीजन संयंत्र लगाने की मंजूरी दी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बयान जारी कर बताया, स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस एक बयान में इस संबंध में आदेश जारी किए। सरकार के हस्तक्षेप के बाद दवा कंपनियों ने कोविड उन्नीस के मरीजों के इलाज में काम आने वाले रेमडेसिविर इंजेक्शन के दाम कम किए। सरकार ने इन वैक्सीन निर्माता कंपनियों के साथ की थी बैठक, जिसमें कीमत कम लेकर को कीमत कम करने को लेकर लिया गया फैसला। इंजेक्शन का दाम अट्ठाईस सौ से घटकर आठ सौ निन्यानवे रुपए किया गया। इसी तरह सिंजिन इंटरनेशनल ने रेमविन नाम से बेची जाने वाली अपनी दवा का दाम उनतीस पचास से घटाकर चौबीस पचास किया।
हिमाचल प्रदेश में एक मई तक शिक्षण संस्थानों को बंद रखने का फैसला होगा सोमवार को। कोरोना संक्रमण के मामले बढ़ने पर प्रदेश के स्कूल कॉलेजों की छुट्टियां बढ़ाने की तैयारी शुरू। प्रदेश में अभी इक्कीस अप्रैल तक शिक्षण संस्थान रखे गए हैं बंद। ऐसे में सोमवार को एक मई तक संस्थानों को बंद रखने के लिखित आदेश हो सकते हैं जारी। सरकार ने बोर्ड कक्षाओं सहित कॉलेजों की परीक्षाओं को सत्रह मई तक टालने का फैसला लिया। एक मई को परीक्षाओं को लेकर की जानी है समीक्षा। यूपी के फिरोजाबाद में आठ साल के बच्चे की हत्या। मामला फिरोजाबाद जिले के थाना बसई मोहम्मदपुर के छारबाग नई आबादी का। आठ वर्षीय अंकित नामक मासूम को उसके तांत्रिक पड़ोसी ने मौत के घाट उतारा। पिछले तीन दिनों से लापता था मासूम। मासूम के लापता होने की तहरीर पुलिस को समय पर दिए जाने के बाद भी पुलिस ने नहीं की कार्रवाई। मासूम की हत्या तंत्र मंत्र को लेकर किए जाने की जानकारी। पुलिस ने हत्या के बाद मामला दर्ज कर आरोपी को किया गिरफ्तार। यूपी के फिरोजाबाद जिला प्रशासन ने लॉकडाउन लगाने का लिया निर्णय। दूसरी ओर विकासखंड टूंडला में आज रविवार को लोगों को की दिखाई दी भारी भीड़। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर आज लॉकडाउन वाले दिन चुनाव चिन्ह लोगों को किए गए वितरित। फिरोजाबाद की ओर जाने वाले सर्विस रोड पर स्थिति रही जाम की। विकासखंड टूंडला में प्रशासनिक व्यवस्था पूरी तरह से फेल। चुनाव चिन्ह लेने के दौरान लोगों ने खुलेआम उड़ाई सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां। जिला प्रशासन को एक रणनीति बनाने की आवश्यकता। लगातार देश में कोरोना का बढ़ता कहर। कोरोना से मरने वाले मरीजों की संख्या भी बढ़ती जा रही है। एन I T Faridabad के पांच नंबर स्थित एक निजी माधव अस्पताल में कोरोना मरीज की मौत के बाद मचा हंगामा। मृतक के परिजनों ने हंगामा कर अस्पताल में की जमकर तोड़फोड़। मृतक के परिजनों ने अस्पताल के एक नर्स के साथ भी की मारपीट। अस्पताल में हुई तोड़फोड़ का वीडियो फरीदाबाद में वायरल। परिजनों ने लगाया अस्पताल प्रबंधन पर लापरवाही का आरोप। संस्कार भारती उत्तराखंड एवं रामकृष्ण सेवा समिति द्वारा वर्चुअल रूप से आयोजित विचार कुंभ में सीएम ने किया प्रतिभाग। कुंभ दिशा बोध दो हज़ार इक्कीस के अंतर्गत राम मंदिर से राष्ट्र निर्माण एवं विश्व कल्याण के ध्येय को लेकर संस्कार भारती उत्तराखंड हरिद्वार में बाल कुंभ, कवि कुंभ, विचार कुंभ और दीप कुंभ के भव्य आयोजनों के लिए दी शुभकामनाएं। सीएम ने कहा, हरिद्वार कुंभ के स्नान सभी के सहयोग से जरूरी सावधानी रखते हुए सफलतापूर्वक संपन्न हुए। कोरोना वैश्विक महामारी के बढ़ते प्रकोप के चलते आर्थिक रूप से सबसे ज्यादा रेहड़ी पटरी वाले प्रभावित। लघु व्यापारियों को उत्तराखंड सरकार दे रही तीन माह की राशन सामग्री। लघु व्यापार एसोसिएशन के प्रांतीय अध्यक्ष संजय चोपड़ा ने रखी मांग। कहा, ऐसे स्ट्रीट वेंडर्स के लिए महापैकेज की घोषणा राज्य सरकार द्वारा किया जाना न्यायसंगत होगा। लघु व्यापारियों की आर्थिक तंगी को ध्यान में रखते हुए शीघ्र ही उचित कदम उठाए जाना नितांत आवश्यक। हरियाणा सरकार का प्रदेश के युवाओं में उद्यमशीलता को बढ़ावा देने का मकसद। प्रदेश में स्थित सरकारी और निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों से I T I course पास करने के बाद उद्यमी बनने वाले उम्मीदवारों को सम्मानित करने का लिया गया निर्णय। सरकार युवाओं को नौकरी तलाशने की बजाय अपना खुद का रोजगार शुरू करने के लिए करना चाहती है प्रोत्साहित। इसके लिए एक नई योजना को स्वीकृति प्रदान की गई। योजना के तहत जिला स्तर पर तीन श्रेष्ठ उद्यमियों को उद्यमी अवार्ड और नकद पुरस्कार देकर किया जाएगा सम्मानित।
उत्तर प्रदेश में वीकेंड लॉकडाउन लगाकर हर जगह सैनिटाइजेशन कराने का सरकार का अहम फैसला। फैसले को अमली जामा पहनाने के लिए अधिकारी भी जुटे। जनपद बहराइच में भी संडे के दिन पूर्ण लॉकडाउन लगाकर पूरे जिले के मुख्य चौराहों व भीड़भाड़ वाले इलाकों को किया गया सैनिटाइज। जिलाधिकारी शंभू कुमार के मार्गदर्शन में हुआ सैनिटाइजेशन का कार्य। सैनिटाइजेशन के जरिए कोविड की चैन को तोड़ने का किया जा रहा प्रयास। प्रशासन हर तरह की स्थिति से लड़ने को तैयार। यूपी में कोरोना संक्रमण ने तोड़े सारे रिकॉर्ड। यूपी में कोरोना के मामले तीस हजार के पार। यूपी में एक दिन में तीस हजार पांच सौ छियानवे नए केस आए सामने। प्रदेश में कोरोना से चौबीस घंटे में एक सौ उनतीस लोगों की मौत। लखनऊ में चौबीस घंटे में पांच हजार पांच सौ इक्यानवे नए केस। लखनऊ में चौबीस घंटे में बाईस लोगों की मौत। प्रयागराज में चौबीस घंटे में सत्रह सौ ग्यारह नए केस, ग्यारह लोगों की मौत। इसी तरीके से वाराणसी में दो हजार ग्यारह नए केस और दस लोगों की मौत। अन्य जिलों में भी स्थिति बेहद गंभीर। कोरोना के मद्देनजर उत्तराखंड सरकार की ओर से जारी किया गया रविवार को लॉकडाउन का आदेश। लॉकडाउन का हल्द्वानी में भी दिखा असर। सड़क पर अनावश्यक घूम रहे लोगों और खुली दुकानों पर पुलिस की ओर से किए गए चालान। पुलिस करा रही है लॉकडाउन के नियमों का पालन। लोगों से शासन प्रशासन के नियमों का पालन करने की अपील। नियमों का पालन नहीं होने पर शासन प्रशासन द्वारा की जाएगी कड़ी कार्रवाई। पूरे देश समेत छत्तीसगढ़ में भी कोरोना लगातार बढ़ रहा संक्रमण। राज्य से लेकर केंद्र तक लगातार मंत्रियों द्वारा संक्रमण को रोकने के प्रयास निरंतर जारी। कैबिनेट मंत्री कवासी लखमा भी एक दिवसीय आकस्मिक दौरे पर पहुंचे कोंटा। कोंटा पहुंचकर मंत्री लखमा ने कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं से चर्चा कर सभी को जागरूक किया। मंत्री ने लोगों से कोरोना से बचाव के तरीके और शासन के नियमों की पालना करने की भी अपील की। बुलेटिन में खबरें अभी और भी हैं। यहाँ एक छोटे से ब्रेक के लिए हमें रुकना है, फौरन हाजिर होंगे।
लखनऊ से लेकर चंडीगढ़ तक, मुंबई से लेकर रायपुर तक, क्या है राजनीति की हलचल, क्या है समाज का मिजाज। राजधानी लाइव, हमारी नजर, आपका फैसला, हर रोज सुबह आठ बजे सिर्फ A N B news पर।
ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਏ।
ਸੋਲਾਂ ਸੌ ਸਤਾਹਠ ਈਸਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਅਸਾਮ ਔਰ ਹੋਰ ਸਥਾਨਾਂ ਤੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੀ ਫੇਰੀ ਦੌਰਾਨ ਨਿਕਲੇ ਸਨ, ਤਾਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਅਸਾਮ ਧੋਬੜੀ ਸਾਹਿਬ ਢਾਕਾ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਇਸ ਸਥਾਨ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਇਸ ਸਥਾਨ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਏ ਸਨ, ਤਾਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਸਥਾਨ ਤੇ ਆ ਕੇ ਨਿਵਾਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਔਰ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ ਸੀ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ ਦੋਨੋਂ ਟਾਈਮ ਕੀਰਤਨ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਔਰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ ਦੋਨੋਂ ਟਾਈਮ ਕੀਰਤਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ।
ਸਭ ਸੰਗਤਾਂ ਇੱਥੇ ਦਰਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹਨ। ਸੰਗਤਾਂ ਦੀਆਂ ਮਨੋਕਾਮਨਾਵਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਕਰਕੇ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹਨ ਔਰ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀਆਂ ਜੋ ਵੀ ਮਨੋਕਾਮਨਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ, ਇਸ ਸਥਾਨ ਤੇ ਆ ਕੇ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। चलिए एक बार फिर से नजर डालते हैं सुपरफास्ट खबरों पर। उधर यूपी के गोंडा सिटी मजिस्ट्रेट ने कोरोना गाइडलाइन की उड़ाई धज्जियां। खुलेआम थॉमसन मैदान में बिना मास्क के घूमते दिखी सिटी मजिस्ट्रेट वंदना द्विवेदी। थॉमसन मैदान में खुलेआम सिटी मजिस्ट्रेट ने सोशल डिस्टेंसिंग की उड़ाई धज्जियां। सिटी मजिस्ट्रेट खड़ी होकर देखती रही तमाशा। हजारों की संख्या में लोगों ने मैदान में उड़ाई सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां। जिला गोंडा में लगातार कोरोना के बढ़ते मामलों के बावजूद जिम्मेदार अधिकारी नियमों को रख रहे ताक पर। यूपी के सिद्धार्थनगर जिले के शोहरतगढ़ थाना क्षेत्र में एक सप्ताह पूर्व हुई सर्राफा व्यापारी से लूट के मामले का पुलिस ने किया खुलासा। लूट के तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर पुलिस ने भेजा जेल। पकड़े गए तीनों अपराधी हैं बेहद ही शातिर किस्म के गैंग बनाकर इससे पूर्व भी कई वारदातों को दे चुके हैं अंजाम। इस मामले में पुलिस ने तीनों के खिलाफ गैंगस्टर व अन्य धाराओं में मुकदमा दर्ज कर भेजा जेल। यूपी के गोंडा जिले में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तैयारियां पूरी। उन्नीस अप्रैल को होने वाले मतदान के लिए तैयारियां पूरी। गोंडा के सोलह विकास खंडों में मतदान के लिए पोलिंग पार्टियां हुई रवाना। पोलिंग पार्टियां अपने साथ ड्यूटी कार्ड, मतपेटी, बैलेट पेपर और मतदान सामग्री कर चुकी हैं रिसीव। पोलिंग पार्टियों की रवानगी इस बार कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच हुई। साथ ही कोरोना महामारी को देखते हुए कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का भी पूरी तरह से रखा जा रहा है ध्यान। यूपी में रविवार को संपूर्ण लॉकडाउन का है आदेश। मुरादाबाद में हुआ आदेशों का उल्लंघन। पंचायत चुनाव प्रत्याशी के समर्थकों की भीड़ ब्लॉक के आगे हुई इकट्ठा। सैकड़ों की संख्या में ब्लॉक के आगे भीड़ इकट्ठा होने से लापरवाही का दिखा आलम। संपूर्ण लॉकडाउन दिवस के मौके पर प्रत्याशियों को दिए गए हैं चुनाव चिन्ह। लापरवाही का ये पूरा मामला मुंडा पांडे ब्लॉक का बताया जा रहा है। यूपी के अमेठी जिले में प्रवासी लोगों की लगातार हो रही है आमद। जनपद में लगातार कोरोना की स्थिति हो रही है भयावह, बावजूद अमेठी प्रशासन पूरी तरह दिख रहा निष्क्रिय। जनपद मुख्यालय गौरीगंज स्थित इंटर कॉलेज को बनाया गया है क्वारंटाइन सेंटर। प्रशासनिक लापरवाही के चलते बाहर से आने वाले प्रवासी लोगों की नहीं हो रही है जांच और न ही किसी को किया जा रहा है क्वारंटीन। सभी लोग बस से उतरकर सीधे अपने घर जाते हुए आ रहे हैं नजर। पूरा मामला गौरीगंज जनपद का।
देश भर में कोरोना का कहर जारी। कोरोना पर बात करते हुए मेदांता हॉस्पिटल के डॉक्टर अरविंद कुमार ने जताई चिंता। जनता के जनता को चेताते हुए अरविंद कुमार ने कहा, कोरोना से हालात काफी गंभीर, देशवासियों से घरों से बाहर न निकलने की अपील की। देश में चौबीस घंटे में रिकॉर्ड दो लाख इकसठ हजार पांच सौ नए मामले सामने आने पर सभी की बढ़ी चिंता। जनता से अपील, सभी का सभी करें नियमों का पालन, अब अपनी सुरक्षा अपने ही हाथ में है। मध्य प्रदेश में कोरोना का बढ़ता जा रहा है कहर। मामलों में तेजी के तेजी से उछाल के चलते कुछ अस्पताल में बेड्स और ऑक्सीजन की कमी, अव्यवस्थाओं के कारण मरीजों को करना पड़ रहा है भारी परेशानियों का सामना। कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर को लेकर राज्य सरकार काफी चिंतित। सरकार लगातार उठा रही है सख्त कदम। सख्ती और सतर्कता के बावजूद भी कम नहीं हो रही हैं समस्याएं। उत्तर प्रदेश में आज रहा वीकेंड लॉकडाउन। एक दिन के लॉकडाउन के दौरान मुरादाबाद में लोग जरूरी सामान लेने के लिए निकले घरों से बाहर। यूपी में कोरोना के बढ़ते संकट के बीच सरकार दिखा रही सख्ती। एसेंशियल सर्विसेज के अलावा किसी को भी छूट नहीं। सरकार ने रविवार को पूर्ण लॉकडाउन का पहले ही कर दिया था ऐलान और लॉकडाउन का आज साफ तौर पर दिखा असर। मध्य प्रदेश के भोपाल में कोरोना का कहर जारी। शहर में कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों के बीच भोपाल में कोरोना कर्फ्यू लागू। कोरोना कर्फ्यू की अवधि को छब्बीस अप्रैल तक बढ़ाया गया। अन्य राज्यों की तरह एमपी में भी लगातार बढ़ता जा रहा है कोरोना का संकट। राज्य के कई जिलों में कर्फ्यू लॉकडाउन जारी। राज्य में कोरोना से सबसे ज्यादा प्रभावित जिला इंदौर के लिए नई गाइडलाइंस शासन द्वारा की गई जारी। उधर चंडीगढ़ में भी वीकेंड कर्फ्यू का दिखा पूरा असर। कर्फ्यू के दौरान शहर में सड़कें सुनसान और दुकानें दिखी बंद। शहर में शुक्रवार रात दस बजे से सोमवार सुबह पांच बजे तक वीकेंड कर्फ्यू लागू रखने का प्रशासन ने लिया है निर्णय। कर्फ्यू के मद्देनजर शहर में सुरक्षा के भी किए गए थे पुख्ता इंतजाम। प्रशासन किसी भी कोताही के मूड में नहीं। कोरोना के बढ़ते कहर के बीच प्रशासन की सख्ती जारी। राजस्थान में बढ़ते कोरोना संक्रमण को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार अलर्ट पर। सरकार की ओर से प्रदेश में लगाए गए वीकेंड कर्फ्यू का दिखा असर। शुक्रवार शाम छह बजे से सोमवार सुबह पांच बजे तक राज्य में वीकेंड कर्फ्यू लागू। गुरुवार रात को गहलोत सरकार ने की थी कोरोना को लेकर आपातकालीन हाई लेवल मीटिंग। रविवार को कर्फ्यू का दिखा अच्छा खासा असर। राजधानी जयपुर की जनता जागरूकता के साथ कर रही है नियमों का पालन। दिल्ली में कोरोना की पल पल बदल रही है स्थिति। खुद दिल्ली के मुखिया अरविंद केजरीवाल की बढ़ी चिंताएं। सीएम केजरीवाल ने कहा, दिल्ली में काफी तेजी से बढ़ रहे हैं कोरोना के मामले। पिछले चौबीस घंटे में तीस फीसदी तक बढ़ी पॉजिटिविटी दर। अस्पतालों में आईसीयू बेड्स और ऑक्सीजन की हो रही है कमी। दिल्ली में एक बार फिर शुरू होंगे कोरोना केंद्र। अलग अलग सामाजिक संस्थानों का भी सीएम ने सहयोग के लिए किया धन्यवाद।
मुंबई पुलिस ने दमन में एक फार्मा कंपनी के मालिक को किया गिरफ्तार। विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस और प्रवीण दरेकर पहुंचे पुलिस स्टेशन। मुंबई पुलिस आयुक्त से मिलकर मांगा जवाब। फडणवीस ने कहा, दमन की फार्मा कंपनी के मालिक को मुंबई पुलिस ने पहले गिरफ्तार किया, फिर छोड़ा। खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही जारी रहेगा। एक छोटे से ब्रेक के लिए यहां रुक रहे हैं, फौरन हाजिर होंगे।
ਕਿਸਾਨ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਹਨ। ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਾਲੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਹਰ ਪੱਖ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੀ ਹੈ। ਮੌਜੂਦਾ ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਕਣਕ ਦੀ ਖਰੀਦ ਦਸ ਅਪ੍ਰੈਲ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ ਇਕੱਤੀ ਮਈ ਤੱਕ ਚੱਲੇਗੀ। ਇਸ ਵਾਰ ਕਣਕ ਦਾ ਘੱਟੋ-ਘੱਟ ਸਮਰਥਨ ਮੁੱਲ ਉੱਨੀ ਸੌ ਪਚੱਤਰ ਰੁਪਏ ਪ੍ਰਤੀ ਕੁਇੰਟਲ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਮੰਡੀ ਬੋਰਡ ਵੱਲੋਂ ਐਲਾਨੇ ਖਰੀਦ ਕੇਂਦਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਅਠਾਰਾਂ ਸੌ ਇਕਹੱਤਰ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਅਠਾਈ ਸੌ ਵਾਧੂ ਆਰਜ਼ੀ ਕੇਂਦਰ ਵੀ ਖੋਲ੍ਹੇ ਜਾਣੇ ਹਨ। ਖਰੀਦ ਕੇਂਦਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੋਲੀ ਦਾ ਸਮਾਂ ਸਵੇਰੇ ਦਸ ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਛੇ ਵਜੇ ਤੱਕ ਹੋਵੇਗਾ ਅਤੇ ਖਰੀਦ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਸੱਤੋਂ ਦਿਨ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ।
राष्ट्र धर्म रात आठ बजे सिर्फ A N B news पर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आइए एक बार फिर से फिर से शुरू करते हैं खबरें फटाफट। सोशल मीडिया पर एक युवक का वीडियो वायरल। यू पी के मेरठ के रहने वाले युवक ने अस्सी किलो वजन अपने दांतों से उठाया। कस्बा करनावल के रहने वाले विकास स्वामी ने रचा इतिहास। योग सीखकर अभ्यास के दम पर विकास ने अपना नाम इंडिया बुक रिकॉर्ड में दर्ज करवाया। विकास स्वामी न सिर्फ अपने माता पिता बल्कि देश का नाम भी रोशन किया। पेशे से स्कूल बस चलाते हैं विकास। छत्तीसगढ़ में लगातार नक्सली सक्रिय। सुकमा में एक बार फिर से नक्सलियों ने समर्थन जुटाने की अपील की। नक्सलियों ने छब्बीस अप्रैल को भारत बंद बुलाया। भेज्जी इलाके में सड़क पर पेड़ डालकर रास्ता बंद करने की कोशिश की। नक्सलियों ने पर्चों में ऑनलाइन पढ़ाई को छात्रों की जिंदगी की बर्बादी बताया। पढ़ाई को लेकर ये पूरा कारनामा नक्सलियों ने किया। और इसी के साथ ANB News एक्सप्रेस में फिलहाल के लिए इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। देश प्रदेश के तमाम ताजा और अहम खबरों के लिए आप देखते रहिए ANB News. नमस्कार।
खबर चाहे सियासत की हो या सरकार की,
खबर चाहे भ्रष्टाचार की हो या गुनहगार की, दिन भर में क्या रहा देश जगत का हाल, किस मुद्दे ने बनाई किसकी सरकार,
रखते हैं हम सब पर नजर।
पहुंचाते हैं हम हर खबर। हम हैं A N B news. Lucknow से लेकर चंडीगढ़ तक, मुंबई से लेकर रायपुर तक, क्या है राजनीति की हलचल, क्या है समाज का मिजाज। राजधानी लाइव, हमारी नजर, आपका फैसला, हर रोज सुबह आठ बजे सिर्फ A N B news पर।
और इस बीच इस वक्त की बड़ी खबर से आपको रूबरू करवा देते हैं। बढ़ते मामलों के चलते पुलिस ने सख्ती बढ़ाई है। दिल्ली से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। कोरोना के मामले यहां लगातार बढ़ते जा रहे हैं। वीकेंड लॉकडाउन तोड़ने वालों के खिलाफ पुलिस का बड़ा एक्शन। तीन सौ तेईस लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। कोरोना के मामले दिल्ली में काफी बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में पुलिस की सख्ती भी साफ तौर पर नजर आ रही है। दो हजार तीन सौ उनहत्तर लोगों के चालान दिल्ली पुलिस ने काट दिए हैं। आपको बता दें कि यहाँ पर वीकेंड लॉकडाउन जारी था और इस बीच दिल्ली पुलिस की सतर्कता साफ तौर पर नजर आई है। वीकेंड लॉकडाउन तोड़ने वालों के खिलाफ पुलिस का एक्शन, ये बड़ा एक्शन यहाँ पर दिल्ली पुलिस ने लिया है। तीन सौ तेईस लोगों को जहां गिरफ्तार किया गया है दिल्ली पुलिस की तरफ से, वहीं कई ऐसे लोग हैं जिनके चालान काटे गए हैं और इनकी संख्या दो हजार तीन सौ उनहत्तर बताई जा रही है। वीकेंड लॉकडाउन का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ दिल्ली पुलिस ने ये बड़ी कार्रवाई की है। बढ़ते मामलों के चलते पुलिस अब साफ तौर पर सतर्क होती हुई नजर आ रही है। दिल्ली में जिस तरीके से कोरोना की स्थिति भयावह होती जा रही है, अब ये प्रशासन के लिए भी मजबूरी बन गया है कि वो लोगों के खिलाफ इस तरह की कार्रवाई करें जो लॉकडाउन के नियमों का उल्लंघन कर रहे हैं या सरकार के द्वारा जो गाइडलाइन जारी की जा रही है उनका उल्लंघन जो कर रहे हैं उनके खिलाफ सरकार की सख्ती साफ तौर पर यहां पर दिखाई दे रही है। जैसा कि हम आपको जानकारी भी दे रहे हैं कि तीन सौ तेईस लोगों को गिरफ्तार किया गया है दिल्ली पुलिस की तरफ से। बढ़ते मामलों के चलते पुलिस ने ये सख्ती बढ़ाई है। तीन सौ तेईस लोग जहां गिरफ्तार किए गए हैं, वहीं दो हजार से ज्यादा लोगों का इन दो दिनों में चालान काटा गया है।
ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਏ।
ਇਸ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨ ਤੋਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪਣੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦਿੱਤੀ। ਇਸ ਸਥਾਨ ਤੋਂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਪਾਲਕੀ 'ਚ ਬਿਠਾ ਕੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੀਸਗੰਜ ਦਿੱਲੀ ਲਿਜਾਇਆ ਗਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਤਿਲਕ ਅਤੇ ਜੰਜੂ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੱਤੀ। ਇਹ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨ ਆਗਰੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸੁੰਦਰ ਸਥਾਨ ਬਣਿਆ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਇਸ ਸਥਾਨ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਭਾਗ ਲਾਏ, ਪਵਿੱਤਰ ਕੀਤਾ। ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਗਰੇ ਆਓ, ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਪਾਵਨ ਸਥਾਨਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੋ। ਭੋਰਾ ਸਾਹਿਬ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਮੰਜੀ ਸਾਹਿਬ, ਉੱਪਰ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਉਹ ਖੂਹ ਜਿੱਥੇ ਜਿਸ ਦਾ ਜਲ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਮਿੱਠਾ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਆ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰੋ ਜੀ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ।